लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें गुट निर्पेक्ष देशों के वर्चुल सम्मेलन में पीम मोदी ने पाकिस्तान पर साधा निसाना बोले कुछ लोग फ़ला रहे आतंक का वाइरस कोरोना को रोकने साजा चर्चा महराष्ट MLC चुनाओ सिवसेना से उद्धव ठाकरे और निलम गोरे होंगे उमिद्वार नौ सीटों के लिए 21 मई को चुनाओ 11 मई को नामांकन की आखरी तारिख चुनाओ पर कोरोना का साया महराष्ट में कोरोना वे स्पोर्ट जारी पिछले 24 घंटों में 36 की मौत 790 नए केस सामने आये सरकार का दावा संकरमण रोकने सभी जरूरी प्रयाज जारी मोधी सरकार से उद्धो ठाकरे की अपी लागडाउन से मुक्त होकर घर जा रहे मजदूरों से नालर रेल्वे किराया स्रमिकों की आर्थिक हालत खराब राहत की दरकार नविम्बई में नहीं खुलेंगी शराब की दुकाने मनपा आयुक्त और पुलिस आयुक्त ने किया खुलासा उम्मीद में फिर भी वाइन शॉप पर उमड़ी भीड घरों में कैद लोग अलकोहल के लिए बेताब एपीमसी मंडियों से फूट सकता है कोरोना का बम चार हजार लोगों की जाच में साइक्डू पॉजिटिव केस एक्टिव होने की आश्रंकाया प्रशासन की बढ़ सकती है है हैरानी नविमबई में 354 हुई कोरोना मरीजों की संख्या 24 घंटे में सामने आये 34 नए केस एक और कोरोना मरीज की मौद से 6 पर पहुँचा आकडा हालत चिंता जनग परवेल मनपाच्यत्र में 62 हुई कोरोना संक्रमितों की संख्या 24 घंटे में मिले 9 एक्टिव केस गामीड इलाकों से 7 नए मरीजों की पहचान अब तक 2 की मौद थाने मनपाच्यत्र में 24 घंटे में 23 नए कोबिट केस 412 पर पहुँची कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या लागडाउन को लेकर शक्त हुआ प्रशासन नवीम बई से प्रवासी मजदूरों की घरवापसी सुरू वासी के कोबिट सेंटर से करनाटक के लिए रवाना हुई 5 बसं यूपी वाले मजदूरों को अभी भी अपने प्रशासन से बस भेजने का इंतजार